प्यार में पड़ने का लक्षण। दोस्तों, अगर आपको किसी लड़की से प्यार हो गया है तो आप कैसे समझेंगे कि आपसे वे सच्चा प्रेम करती है? आइए जानते हैं आप कैसे समझेंगे कि आपसे वे सच्चा प्यार करती हैं। अगर आपको किसी से प्यार है और आप दुविधा में हैं तो प्यार में पड़ने के लक्षणों को जानकर आपका यह भ्रम समाप्त हो सकता है। ज़िंदगी में सबको कभी ना कभी प्यार ज़रूर हुआ होगा और अगर नहीं हुआ है तो कभी हो सकता है। प्यार एक ऐसा एहसास है जिससे कोई भी आदमी अनछुना नहीं रह सकता। अगर आपको किसी से प्यार हो गया है तो आप बेवजह ही खुश रहने लगेंगे, दुनिया आपको जन्नत जैसी लगेगी और आप बिना किसी बात पर मुस्कुराते फिरेंगे। प्यार में होने के और भी बहुत लक्षण हैं। आइए हम आपको प्यार में पड़ने के कुछ लक्षण बताते हैं। दोस्तों, आपको ये लक्षण जानने के लिए आप मेरे वीडियो अंत तक देखिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इस पर हम प्यार से संबंधित बातों को बताते हैं। आइए जानते हैं वे वे टिप्स कौन से। टिप्स नंबर वन, हमेशा उसी के बारे में सोचना। अगर आपको प्यार हुआ है तो आप हर वक्त उसके बारे में ही सोचते रहेंगे। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन सी जगह पर हैं और क्या कर रहे हैं, उसके ख्याल हमेशा आपको दिमाग में रहेंगे। आप दिन रात उसी के बारे में सोचने पर मजबूर रहेंगे। शुरुआत में आप इसे महज एक सुझाव समझेंगे, लेकिन आप लाख कोशिश के बावजूद भी उसकी याद से पीछा नहीं छुड़ा पा रहे हैं तो आप किसी को प्यार में पड़ गए हैं। दोस्तों, अगर आपको वे याद आ रही है, आपको हमेशा जहां भी रह रहे हैं आपको याद आ रही है, आपको वे दिख रही है, तो आप समझिए कि आपको प्यार उससे हो गया है। अगर आप दोस्तों अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अब चलते हैं टिप्स नंबर टू, रोमांटिक गाने सुनना। प्यार में पड़ने पर सारी दुनिया रोमांटिक लगती है। अपने माहौल को और रोमांटिक बनाने के लिए आप रोमांटिक गाने सुनेंगे। गाना सुनने से आपके दिमाग की स्थिति का पता भी चलता है। प्यार होने से पहले के दिन में भले ही भले ही आपके प्लेलिस्ट में रॉक या ट्रांस म्यूजिक होते हो, लेकिन प्यार में पड़ने के बाद आपकी प्लेलिस्ट में रोमांटिक गानों से भरा जाएगी। अगर आपको साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है तो आप समझ जाए कि आपको प्यार हो चुका है। दोस्तों, अगर आपको प्यार हो गया है तो आप हमेशा रोमांटिक गाने सुनते रहेंगे, आप हमेशा उसी के बारे में सोचते हैं और आपको किसी भी प्रकार का अगर आपको मोबाइल में गीत है तो आप उसको नहीं सुन के बल्कि रोमांटिक ही गाने सुनते रहेंगे, तो आप समझिए कि कि आपको किसी से प्यार हो चुका है। अब टिप्स नंबर थर्ड, प्यार में पड़ने में बार बार उससे मिलने के इच्छा होना। प्यार होने के बाद उस इंसान से एक बार मिलने के बाद भी आपका मन दोबारा मिलने का करे या फिर बिना किसी वजह आप उससे बात करने की कोशिश करें तो प्यार होने का पूरा मौका है। प्यार में पड़े लोगों को केवल उसी के साथ समय गुजारना अच्छा लगता है जिसे वे प्यार करते हैं। इससे कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि जिससे प्यार हो जाता है उसके बारे में और जानने का मन करता है। इसलिए अगर आप भी हर सेकेंड उससे मिलने का प्लान बनाते हैं तो प्यार हो गया है। दोस्तों, अगर आपको प्यार हो गया है तो आप हमेशा उससे मिलने के लिए कोशिश करते रहेंगे और आप मिलेंगे तो उसके साथ बातें ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश करेंगे और आपको दूसरे कुछ सोचने की इच्छा नहीं करेगा। तो दोस्तों, आप समझिएगा आपको उस लड़की से प्यार हो चुका है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन को दबाकर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस पर Love से रिलेटेड बातें बताई जाती है। टिप्स नंबर फोर्थ, खुद को बदलना। प्यार में पड़े लोग अपने आप को बदलने की कोशिश करते हैं। आपका ध्यान आपके शरीर पर जाएगा। आप हमेशा स्मार्ट लगने की कोशिश करेंगे। आप न केवल शारीरिक रूप से बल्कि मानसिक रूप से भी बदल जाएंगे। आप यही सोचेंगे उसे इम्प्रेस करने के लिए कुछ करने की आवश्यकता नहीं, केवल एक अच्छे इंसान ही बने रहें ये। दोस्तों, अगर आपको प्यार हो गया तो आप हमेशा अच्छे अच्छे कपड़े पहनेंगे और इम्प्रेस करने के लिए नए नए तरीके खोजते रहेंगे और स्मार्ट बनने की कोशिश करेंगे और आपको हमेशा आपको याद आएगी और आप उसी के बारे में जहाँ रहेंगे वहाँ सोचते रहेंगे। दोस्तों, अगर आपके ये सब दिमाग में ख्याल आ रहा है तो आप समझिए कि आपको किसी भी लड़की से प्यार हो चुका है और आप उसे इम्प्रेस ज़रूर करें। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस पर हमेशा Love से रिलेटेड बातें बताई जाती हैं। Thanks for watching.